चाहे आपका कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो, इस तरह के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। यहाँ पर हम इसी तरह के पांच प्रश्नों को हल करके बताएंगे और वो भी कम से कम समय में। इसे देखने के बाद इस trick के माध्यम से आप भी इस तरह के क्वेश्चनों को हल कर सकते हैं कम समय में। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप इस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां पे आप हर तरह की स्टडी मटेरियल को पा सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें, इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। देखिए क्वेश्चन है कि एक वस्तु को 240 रुपए में बेचने पर व्यक्ति को 10 परसेंट की हानि होती है, 20 परसेंट लाभ चाहिए तो उसे कितने मूल्य पर बेचना होगा। ये क्वेश्चन है। अगर आप इंग्लिश मीडियम में चाहते हैं तो इंग्लिश में यहाँ पे क्वेश्चन लिखा गया है। इस क्वेश्चन का trick चाहे जो भी हो, बेसिक क्या होता है पहले हम आपको वो बता देते हैं। बेसिक ये होता है कि जब 240 रुपये में बेचा है तो उसको नब दस परसेंट की हानि हुई है, यानी कि 240 बटे नब्बे गुणे सौ ये आप करेंगे तो आपका क्रय मूल्य निकलेगा। और जब क्रय मूल्य निकल जाएगा तो इस पर आपको 120 परसेंट का मतलब 20 परसेंट का लाभ चाहिए, तो 120 बटे सौ करेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा। तो इस तरह आप देखेंगे कि थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन हम आपको बताने वाले हैं एक trick के माध्यम से। ये बेसिक था। सबसे पहले आप ये मान लीजिए कि वो वस्तु सौ रुपये की है। जब इसने दस परसेंट की हानि पर बेचा होगा तब कितने रुपए में बेचा होगा? नब्बे रुपए में। लेकिन अब वो चाहता है कितना लाभ? बीस परसेंट। और जब सौ रुपये की वस्तु है, बीस परसेंट का लाभ चाहता है तो कितने रुपए में बेचेगा? एक सौ बीस रुपए में। इन दोनों में अनुपात कितने का है? तो ये है तीन और ये है चार, दोनों में तीस तीस से भाग दे दीजिए, अनुपात पता चल गया। अब देखिए कह रहा है कि जो वस्तु दो सौ चालीस रुपये में बेची गई तब उसको दस परसेंट की हानि हुई, यानी कि दो सौ चालीस है तीन, तो चार क्या होगा? यानी कि अगर आप तीन का इसमें भाग दे दें तो हो जाएगा अस्सी, और इसी अस्सी का आप इस चार में गुणा कर दें तो आपका उत्तर आ जाएगा तीन सौ बीस। यानी कि इस क्वेश्चन का जो उत्तर होगा तीन सौ बीस होगा। यहाँ पे देखने में आपको भले ही ज़्यादा टाइम लग रहा हो, लेकिन जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसे कम समय में लगा पाएंगे। देखते हैं ऐसा ही क्वेश्चन है सेम, आप इसे ट्राई करिए। चार सौ रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि होती है, इसको बीस की हानि हो रही है, यानी कि अस्सी रुपये में बेचेगा। अब चाहता है कि वो तीस परसेंट लाभ कमा ले, तो तीस परसेंट यहाँ लिखेंगे, एक सौ तीस ये हो जाएगा। दोनों में आप अनुपात देखेंगे तो आठ संबंध है तेरह का अनुपात है। जो आठ है ये चार सौ के बराबर है, यानी कि कितने का गुणा हुआ है इसमें, कितने का गुणा हुआ है तो पचास का। अब इसी पचास को गुणा आप इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा छः सौ पचास और यही आपका उत्तर होगा।
कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इस तरह आप लगाएंगे, अगर इस तरह के क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करते हैं तो बड़े आसानी से हल कर पाएंगे। आपको वस्तु का मूल्य 100 मानना है और 20 पे माइनस हुआ है। इसी तरह अगर उसको हानि होने के बजाय लाभ होता तो भी उसी तरह आप उसको लगा पाएंगे। आगे देखते हैं, ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा सा अलग है, नंबर आपको वही दिख रहा होगा लेकिन थोड़ा सा अलग है। क्वेश्चन है कि एक वस्तु को 240 रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को 20% का लाभ होता है, तो बताइए कि 10% हानि के लिए किस मूल्य पर बेचना पड़ेगा। आप इसे हल करिए। सबसे पहले आपको 100 ले लेना है, 20% लाभ होता है यानी कि 120 रुपये में बिक रहा होगा, लेकिन वो चाहता है कि नहीं हम तो इसे हानि पर ही बेचेंगे। तब जब हानि पर बेचेगा 10% तो इसको 90 रुपये आना चाहिए। अनुपात क्या है, दोनों में 30 से आप भाग दे सकते हैं, ये 4 होगा ये 3 होगा, यानी कि 100, ये पहले वस्तु थी 240 रुपये की जो कि है 4। अब आप देखेंगे तो आपका 60 से गुणा हुआ है, 4 में 60 से गुणा करेंगे तभी तो 240 होगा। इसी 60 का आपको इस 3 में गुणा कर देना है और आपका उत्तर हो जाएगा 180। यानी कि अगर उसको 10% हानि पर बेचना है तो 180 रुपये पर बेचना पड़ेगा। तो ये है क्वेश्चन जो कि इस तरह के कई सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं। आगे देखते हैं कुछ अलग टाइप का। ये देखिए सीजीएल 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था टायर 1 में। एक रेडियो को 990 रुपये में 10% के लाभ पर बेचा गया है। यदि उसे 890 रुपये में बेचा गया होता तो इस पर वास्तविक लाभ या फिर हानि बताइए। अब देखिए इसके लिए आपको बेहद आसान तरीका यूज करना होगा। 990 रुपये में बेचा गया है, कितने लाभ पे, 10% पे, यानी कि 10% लाभ जोड़ेंगे तो 110 हो जाएगा और गुणे 100। इस तरह आप करेंगे तो आपका क्या निकल जाएगा, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य आपका कितना हो गया, 900 रुपये का। जब 900 रुपये हो गया तो कह रहा है कि अगर उसको 890 रुपये में बेचे तो कितने रुपए का हानि होगा। 900 रुपये में खरीदा है, 890 रुपये में बेच दे रहा है, तो कितने रुपए का हानि होगा, 10 रुपए का। यहाँ पे ध्यान दीजिए परसेंटेज नहीं पूछा है, ठीक है, यहाँ पे परसेंटेज नहीं पूछा गया है, तो जब परसेंटेज नहीं पूछा गया है आपको रुपए में बताना है तो आपको परसेंटेज निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर पूछ लेता कि बताइए कितना परसेंटेज, तो आपका उत्तर होता दस बटे नौ सौ गुणे सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाता और ये हो जाता दस बटे नौ परसेंटेज हानि, लेकिन ये पूछा नहीं गया है।
अगला टाइप देखते हैं तो यहाँ पे है कि एक कुकर 16 परसेंट के लाभ पर बेचा गया है। यदि उसे बीस रुपए अधिक पर बेचा जाता तो लाभ परसेंट बीस होता। कुकर का क्रय मूल्य बताइए। इस तरह के क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं और ये वाला क्वेश्चन खुद सीपीओ में पूछा जा चुका है। यहाँ पे देखिए 16 परसेंट के लाभ पर बेच रहा है और अगर 20 रुपए अधिक पर बेच देता तो 20 परसेंट लाभ होता। यानी कि अंतर कितने का है? 16 और 20 में अंतर कितने का है? चार का। यानी कि चार परसेंट बराबर कितना? बीस रुपए। चार परसेंट बराबर कितना अंतर है? बीस रुपए का। जब किसी भी संख्या का चार परसेंट बीस रुपए है तो सौ परसेंट क्या होगा? सौ परसेंट निकालने के लिए पहले आप एक परसेंट निकाल लीजिए। वैसे जो लोग तेज़ी से हल करना चाहते हैं उनका तो उत्तर आ गया होगा, लेकिन यहाँ पे अगर पूरा विस्तार से हल करें तो ये होगा पाँच, एक परसेंट हो गया पाँच तो सौ परसेंट हो जाएगा पाँच सौ। आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरह जहाँ पर एक परसेंटेज दिया हो, एक परसेंटेज और आगे या फिर पीछे दिया हो और पूछा गया हो कि क्रय मूल्य बताइए, तो आपको यही वाला trick लगाना होगा। सबसे पहले उनका डिफरेंस निकाल दीजिए परसेंटेज में और मूल्य में, दोनों में को एक बार बराबर करिए और इस तरह आपका उत्तर आ जाएगा। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया है तो इसी पर हम आपको एक क्वेश्चन देंगे जिसका उत्तर आप हमें कमेंट करके बताएंगे कमेंट बॉक्स में। आप इस आ, स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और हमें कमेंट करके इसका उत्तर जरूर बताइएगा। क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति कोई वस्तु 20 परसेंट हानि पर बेचता है, यदि उसने वस्तु को दो सौ रुपये अधिक पर बेचा होता तो पाँच परसेंट का लाभ होता। बताइए कि वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। देखिए ये क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करने के साथ कमेंट करके अपना उत्तर जरूर बताएं। Thank you.